Hello students, welcome to your YouTube channel Jai Bajrang coaching. मैं Shiv Shankar Singh, आप लोगों का मेंटर कोच। और देखिए स्टूडेंट, क्या है कि आज ये जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिनोनिम वर्ड हैं, ये जो है कि आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे जा चुके हैं, जो दो या दो से अधिक बार पूछे गए, यानी कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, उन्हीं को मैं आज लाया हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बिना इधर उधर की बात किए हुए। तुम्हारा जो देखिए पहला वाला जो इम्पोर्टेंट वर्ड है आइडल। आइडल मतलब सभी लोग जानते हैं आलसी, ठीक है, कामचोर, ठीक है। तो इसका जो सिनोनिम हो जाएगा क्या हो जाएगा? लेजी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आइडल का सिनोनिम लेजी हो जाएगा। और भी सिनोनिम हो सकते हैं। तो फिर अभी क्या है कि जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, मैं सिर्फ उसके बारे में बता रहा हूँ, बाद में चल करके और वीडियो जो सिनोनिम पे बनाऊंगा तो उसमें मैं और सारे दे दूंगा आपको। ठीक है, तो पहले इसको देख लेते हैं अच्छे से, जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं और इनकी चांसेज हैं आने के, क्योंकि बार बार पूछे जा रहे हैं तो हो सकता है इनमें से कोई आपके एग्जाम में आ जाए। ठीक है, चलिए सेकेंड क्या है? ग्राइफ। ग्राइफ मतलब होता है दुख। ग्राइफ का सिनोनिम क्या हो जाएगा? सारो। जनरली देखिए सब इतने आसान आसान वर्ड हैं कि लगभग सभी लोग जानते होंगे। रिलायबल, रिलायबल मतलब होता है विश्वसनीय। क्या होता है? विश्वसनीय, ठीक है, जिस पर विश्वास किया जा सके। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? बिलीवेबल या ऑथेंटिक। ठीक है, बिलीवेबल या ऑथेंटिक हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? कितने हो गए? तीन हो गए। चौथा देखिए हम्बल। हम्बल मतलब होता है उदार। ठीक है, हम्बल मतलब क्या होता है? विनम्र, नम्र या विनम्र या उदार होता है। ठीक है, तो हम्बल का क्या हो जाएगा? मॉडेस्ट, मीक, पोलाइट। देखिए हम्बल के जो है ये तीन ठो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं हम्बल से संबंधित। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर तीनों लिख दिया है। जैसे कि रिलायबल का दो ठो, एक बिलीवेबल पूछा गया है, ऑथेंटिक। ठीक है, ये दोनों आपकी एग्जाम मतलब कि समझ लीजिए कि 2009 से लेकर 2018 तक के एग्जाम में ये सभी पूछे गए हैं। तो रिलायबल का जो है दो ठो पूछा गया है, मतलब कि अलग अलग करके, और हम्बल का जो है तीन ठो। ठीक है, तो हम्बल का क्या एक बार मॉडेस्ट आया है, एक बार मीक आया है, एक बार पोलाइट आया है। तो ये चीज़ें आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए कि इनमें से कोई सा आ जाए आप टिक करके आइए। ठीक है, यानी आप उसको क्या करते हैं, सॉल्व करके आइए, आप अच्छे से लिख के आइए ताकि आपका नंबर गेन हो सके। क्लियर है? चलिए हम्बल हो जाने के बाद चलिए देखते हैं हमारा ट्रिम्फ है। ट्रिम्फ माने सभी लोग जानते हैं जीत या विजय। ठीक है, तो ट्रिम्फ का सिनोनिम क्या हो जाएगा? विक्ट्री। ट्रिम्फ का सिनोनिम क्या होगा? विक्ट्री यानी जीत। क्लियर है? इसके बाद नेक्स्ट है डिलाइट। डिलाइट मतलब होता है खुशी। ठीक है, डिलाइट मतलब क्या होता है? खुशी। ये देखिए दो सालों में दो अलग अलग चीज़ों के नाम लेके पूछा गया, तीन लगभग तीन चार साल पूछा गया है, लेकिन एक बार जाइटी आया है, दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार क्या है? प्लीजर है। ठीक है, तो ये जो है आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएंगे।
तो डिलाइट का क्या हो जाएगा, एक जाइटी हो जाएगा, एक प्लीजर हो जाएगा। ये दोनों तैयार करिएगा। बाकी इसके अन्य synonyms में, में भी आपको मैं बता दूंगा, ठीक है, जो भी होंगे। चलिए आगे देखते हैं। सातवां जो है डिजास्टर। डिजास्टर मतलब होता है विध्वंस, ठीक है। डिजास्टर का क्या हो जाएगा, कालमाइटी। क्या होगा, कालमाइटी हो जाएगा। क्लियर है ना। नेक्स्ट है फेम। आप लोग तो सुने होंगे नेम फेम मनी। तो फेम मतलब होता है प्रसिद्धि, ठीक है। फेम मतलब क्या होता है, प्रसिद्धि। और जहां तक मैं देखा हूं कि रिलायबल के बाद दूसरा यही ऐसा वर्ड है जो कि सबसे ज़्यादा पूछा गया है एग्जाम में, आपके यूपी बोर्ड के एग्जाम में। तो फेम का क्या होता है, पॉपुलैरिटी या रेपुटेशन। इसको तैयार रखिएगा। F A M E, F A M E, fame. Fame माने क्या होता है, पॉपुलैरिटी या रेपुटेशन। क्लियर है। इसके बाद आता है टिमिड। टिमिड मतलब होता है डरपोक। टिमिड मतलब क्या होता है, डरपोक होता है। डरपोक या कायर, कावर्ड। क्या हो जाएगा, coward, C O W A R D, coward. Clear है। लास्ट हमारा है टेंथ, स्ट्रगल, ठीक है। स्ट्रगल, स्ट्रगल मतलब क्या होता है, संघर्ष। आप लोग इसके पहले जो लोग भी जैसे बारह का एग्जाम अगर मतलब इसके पहले वाले बुक देखेंगे तो उसमें एक चैप्टर है my struggle for an education. तो स्ट्रगल मतलब होता है संघर्ष। कहते हैं ना, सभी लोग कहते हैं जीवन में बड़ा बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, तो स्ट्रगल मतलब होता है संघर्ष। इसका जो सिनोनिम हो जाएगा क्या हो जाएगा, स्ट्राइफ। क्लियर है। तो ये हो गए आपके दस मोस्ट वैल्यूएबल synonyms, ठीक है। और ये जो synonyms हैं दसों आपके बहुत ज़्यादा बार पूछे गए हैं, मतलब कि ये इनकी रिपीटेशन हुई है, ठीक है, इसलिए मैंने इनको इसमें दिया है। अभी तक मैंने जितना कि मतलब सब कुछ खोज खाज के इसको निकाला है जो कि मुझे इम्पोर्टेंट लगे हैं। बाकी जो अन्य synonyms होंगे वो भी मैं आपको करा दूंगा। क्लियर है।